जय हिंद साथियों, गुड मॉर्निंग। आज ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, आप लोग ध्यान से सुनिए। और ख़ास करके ये असम स्टेट के जितना भी होमगार्ड बंदे हैं उन लोगों के लिए है। आप लोग अभी दो तीन दिन पहले मेरे वीडियो पर हो चाहे दूसरा का वीडियो हो, उसमें आप लोगों को शायद समझ में आ गया कि सत्रह नवंबर को दिल्ली सर्वोच्च न्यायालय गेट नंबर डी पर ऑल इंडिया होमगार्ड जवान के जितना भी पदाधिकारी या हो या अध्यक्ष हो सबको बुलाया गया है। तो कुछ ज़रूरी बैठक होगा वहाँ पर। जो अमित शाह के जन्मदिन के अवसर पर जो भी बातें रखी गई थी होमगार्ड जवानों के लिए, तो होमगार्ड जवानों के लिए बिल्कुल भी वो खास नहीं है, सबको मालूम है। हमारा असम स्टेट का बंदों को मालूम है कि नहीं मेरे को नहीं मालूम। आप लोग वो वीडियो ध्यान से देखिए, अमित शाह जी का जो वीडियो है वो कॉन्फ्रेंस में जो भी बोला था आप लोग ध्यान से देखिए, वो वीडियो सुनिए। अब क्या हुआ तो हम लोग जो स्वयंसेवक है स्वयंसेवक ही रहेंगे। अगर कर्मचारी हो जाएंगे तो सब स्वयंसेवक का कोई शब्द ही नहीं रहेगा, तो स्वयंसेवक कौन करेगा। और बहुत दिनों से जो मॉडल होमगार्ड बिल के लिए ऑल इंडिया होमगार्ड के लोग जितना भी पदाधिकारी है, अध्यक्ष है, जितने लोगों ने अभी तक सर्वोच्च न्यायालय में केस दर्ज कर, करते आ रहे हैं, तो उनके सिलसिले में भी अमित शाह जी ने बोला है कि मैं कोर्ट के जजमेंट के साथ भी मतभेद करने आया हूँ। तो इसका मतलब क्या है, कुछ होने वाला नहीं है। तो मेरे ख्याल से हमारा असम स्टेट से भी कोई लोग जाना चाहिए दिल्ली में, अपने हक के लिए खुद को जाना पड़ेगा, कोई नहीं किसी को बुलाएगा। होमगार्ड का नौकरी ऐसा है कि खुद जाना पड़ेगा, मेरे को कोई बुला के नौकरी नहीं देगा। तो हमारा असम स्टेट में भी जितना भी संगठन है होमगार्ड जवानों का, तो उन लोगों को भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग भी दिल्ली जाओ सत्रह नवंबर को और पूरे स्टेट मिल के एक रणनीति तैयार करो। इसके लिए खर्चा भी होगा, हम लोगों को भी मालूम है, पहले भी हम लोग दे के आ चुके हैं, अभी भी देंगे, लेकिन काम होना चाहिए। अब जो काम आप लोग ले रहे हैं हाथ में सत्रह नवंबर को ऑल इंडिया स्टेट से जितना भी पदाधिकारी है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण काम है। इसमें ज़रूर हम सफल होंगे अगर हम लोग एक साथ देंगे तो। लेकिन बहुत जवान लोग ऐसे करते हैं, कोई ध्यान ही नहीं देता है। इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ असम स्टेट में जितना भी संगठन है आप लोग भी जाओ, कांटेक्ट करो उन लोगों से, कांटेक्ट करके सत्रह नवंबर को जाओ दिल्ली में। इसके लिए आप लोग भी जितना भी खर्चा होगा ऑल इंडिया स्टेट का जितना भी हम लोगों का असम स्टेट का जितना भी होमगार्ड बंदे हैं, सबने आप लोगों को एक छोटा मोटा करके एक राशि दान करेगा। आप लोग हम लोगों का जो काम है उनके लिए रणनीति तैयार कीजिए दिल्ली में जाके। मैं यही कहना चाहता हूँ, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोग अगर ध्यान नहीं देंगे तो बाद में बहुत पछताना पड़ेगा। हम लोग तो एक साधारण होमगार्ड है, हम लोग कुछ नहीं कर सकते। हम लोगों का ऊपर भी एक संगठन है, वो लोग कर सकते हैं।
अगर सोचेंगे तो अगर होमगार्ड जवानों के लिए भला कुछ नहीं सोचेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है। आप लोग भी चुपचाप बैठ जाओ, ड्यूटी करते रहो, तनख्वाह लेते रहो, छः महीने के बाद बैठते रहो, बस जय राम जी की होने वाला है सब लोगों का। वीडियो आप लोग दोस्तों के साथ शेयर करो और होमगार्ड जवान जितना भी है असम स्टेट का, सब लोग इकट्ठा होकर दिल्ली जाने के लिए तैयार हो जाओ। सब लोग नहीं जा सकते तो जितना भी संगठन का लोग है उन लोगों से बातें करके कुछ राशि दान करके सुप्रीम कोर्ट के केस के लिए भेज दो, ठीक है ना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।